हेलो दोस्तों, एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। मेरा नाम है वरुण और हम बात कर रहे हैं मध्य प्रदेश की। मध्य प्रदेश की जिला यात्रा हम कर रहे हैं, लगभग पूरी की पूरी जिला की हमें यात्रा करनी है। बावन डिस्ट्रिक्ट है और बावन यात्राएँ हम यहाँ करने वाले हैं। और इसी श्रृंखला में आज हम पहुँच गए हैं चंद्रशेखर आजाद की नगरी, कहां पर? अलीराजपुर में। हम यहाँ पे आज बात करने वाले हैं कहाँ? जिला अलीराजपुर की। हालांकि पहले झाबुआ के अंतर्गत आती थी भावरा तहसील, जिसे चंद्रशेखर आजाद नगर के नाम से अभी मान्यता दे दी गई है, नाम अब चंद्रशेखर आजाद नगर हो गया है। लेकिन हाँ भाई, यहाँ हम डिस्कस करेंगे, जरूर करेंगे। चलिए देख लेते हैं अलीराजपुर को। ये आप देख पा रहे होंगे यहाँ रेड रेड कलर में ये अलीराजपुर है, है ना, और ये झाबुआ से अलग करके बनाया गया था, ठीक है। तो इसके आस पड़ोस, अब भाई यहाँ आप देखेंगे तो गुजरात पड़ जाता है, तो गुजरात से इसकी सीमा लगती है, और आप देखेंगे तो ये महाराष्ट्र लग जाता है नीचे, तो महाराष्ट्र से भी सीमा लगती है, बाकी मध्य प्रदेश के जिलों से तो लगती ही है। तो चलिए देख लेते हैं अलीराजपुर जिले का नाम है 17 मई 2008। क्या भैया? 17 मई 2008 को झाबुआ से अलग करके इसका गठन किया गया था अलीराजपुर का। अलीराजपुर में तहसीलें जो है अलीराजपुर, जोबट, कट्टीवाड़ा, भावरा और सोंडवा। भावरा का नाम बदल के चंद्रशेखर आजाद नगर कर दिया गया है, याद रखिएगा। और अलीराजपुर जिले के साथ जो सीमा बनाती है मध्य प्रदेश के, तो उसमें झाबुआ, क्योंकि झाबुआ से ही अलग हुआ है, ये ऊपर झाबुआ है। इसके बाद बड़वानी, ये आप देखेंगे नीचे बड़वानी पड़ता है और ये धार पड़ता है, ठीक है। तो तीन जिले जो हैं मध्य प्रदेश के लगते हैं। राज्यों में बात करें तो महाराष्ट्र और गुजरात राज्य से भी बाउंड्री शेयर करता है कौन? कौन भाई? हमारा अलीराजपुर। बहुत अच्छी बात है। जनसंख्या की बात करें 2011 की जनगणना के अनुसार तो भैया सात लाख अट्ठाईस हजार नौ सौ निन्यानवे जनसंख्या हुआ करती थी किसकी? अलीराजपुर की, जो अब बढ़ जाएगी, ऑब्वियस सी बात है। साक्षरता दर में बहुत खराब स्थिति है, सबसे कम साक्षरता दर वाला जो जिला है मध्य प्रदेश का वो अलीराजपुर ही है, याद रखिएगा। और ये क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है। छत्तीस दशमलव एक प्रतिशत जो है ये साक्षरता है, सबसे कम साक्षरता मध्य प्रदेश की अलीराजपुर जिले में पाई जाती है, यानी सबसे कम पढ़े लिखे लोग अलीराजपुर में मिलते हैं। अलीराजपुर जिला जो है वो इंदौर संभाग के अंतर्गत आता है और मध्य प्रदेश में दूसरे नंबर का संभाग है ये जबलपुर के बाद। आठ जिले जो है इस इंदौर संभाग के अंतर्गत आते हैं और मुख्यालय इंदौर संभाग का क्या है भाई? इंदौर ही है। आठ जिलों में बात करें तो इंदौर मुख्यालय हो जाएगा। धार की हम बात कर चुके हैं, झाबुआ की बात कर चुके हैं, अलीराजपुर की बात कर रहे हैं, खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर, बड़वानी, इन सब की बात हम कर चुके हैं। तो भाई ये सभी के सभी जिले आते हैं इंदौर संभाग के अंदर और ये क्वेश्चन भी पूछा जाता है। अलीराजपुर जिले के इतिहास की बात करें तो भैया अलीराजपुर जो है भोपाल रियासत का हिस्सा हुआ करता था, ठीक है भाई, जो ब्रिटिश काल में ताड़ी के लिए प्रसिद्ध हुआ करते थे। ताड़ी समझते हैं, मतलब बड़े लोग तो समझ गए होंगे, <laughs> ठीक है। चलिए, ताड़ी बहुत इंपॉर्टेंट हो जाती है लोगों के लिए, ठीक है। इसको बोलते हैं नेचुरल लिकर, है ना। नेचुरल लिकर मतलब वो बनाने की प्रक्रिया है, ताड़ से बनाई जाती है, इसलिए ताड़ी कहते हैं। शराब ही है एक प्रकार से, देसी जिसको बोलते हैं ना वो, उसके लिए ये प्रसिद्ध है। और यहाँ पर ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है, नूरजहां आम की प्रजाति। क्या भैया? नूरजहां आम की प्रजाति, और ये ऐसी प्रजाति है आम की जो एक ही आम दो दो पांच पांच किलो के होते हैं।
ठीक है, ये सीधे सीधे फाइव स्टार में चले जाते हैं। भारत मतलब मध्य प्रदेश के लोगों को खाने मिलते नहीं है, बगान में जा नहीं सकते हो आप, सारी चीजें। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है। सबसे बड़े आकार का आम जो है नूरजहां प्रजाति का आम माना जाता है और उसके लिए फेमस है क्या, अलीराजपुर। याद रखिएगा, ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है एग्जाम्स में। ठीक है, पांच तहसीलें हैं यहाँ पे अलीराजपुर, जोबट, कट्टीबाड़ा, भावरा, सोंडवा। भावरा का नाम बदल के चंद्रशेखर आजाद नगर कर दिया गया है, ये याद रखना है आपको। ठीक है, चलिए अलीराजपुर जिले के क्षेत्रफल की बात करें तो तीन हजार एक सौ बयासी वर्ग किलोमीटर का क्षेत्रफल है और अड़तालीसवें नंबर पर ये क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्य प्रदेश में अड़तालीसवें नंबर का जिला माना जाता है। आगे बात करें सीमा मध्य प्रदेश के झाबुआ से उत्तर में, बड़वानी दक्षिण में और धार यहाँ पे पूरब में लग जाती है। इसके अलावा पश्चिम में आपके दो राज्य लग, मतलब एक प्रकार से पश्चिम में गुजरात ही लगता है और दक्षिण पूर्व की, दक्षिण पश्चिम की बात करें तो क्या लग जाता है, महाराष्ट्र लग जाता है। तो दो राज्यों से ये सीमा शेयर करता है और ये क्वेश्चन कई बार पूछा गया है, इसलिए भी याद रखना है आपको। मिट्टी और कृषि की बात करें तो मध्य प्रदेश में जो है मालवा क्षेत्र है, है ना, ये वाला वो मालवा क्षेत्र है, तो मालवा क्षेत्र में काली मिट्टी पाई जाती है ना, तो मध्यम गहरे रंग की काली मृदा यहाँ पे पाई जाती है। कृषि की बात करें तो भैया काली मिट्टी में क्या होता है, क्या होता है, कपास के लिए अच्छी होती है ना, ऐसा नहीं और कुछ नहीं होता, होता सब कुछ है उसमें। तो सीताफल, सीताफल तो नाम आपने सुना ही होगा भैया, ये बहुत इंपॉर्टेंट फल हो जाता है, सीताफल कहलाता है और बहुत लोग चाव से खाते हैं, बस समस्या है वो थोड़ी सी, है ना। चलिए ज्वार, ज्वार में भैया बहुत ज्यादा बाजरा हो गया और मक्का, ये तीनों के तीनों जो है, मतलब ज्वार और बाजरा, मक्का तो अलग है खैर, कॉर्न इसको बोल रहे हैं, लेकिन ये ज्वार और बाजरा जो है इसमें पोषक तत्व तो बहुत मात्रा में होते हैं, मोटे अनाज की श्रेणी में आते हैं। मक्का जो है, मक्का आप वो खाते हैं ना, मकई, मक्का, मक्का समझते हैं ना, नहीं समझते, भुट्टा, हाँ भाई, तो मक्का आदि की फसल भी यहाँ पे उगाई जाती है। इनमें सीताफल की खेती सबसे ज्यादा करी जाती है, याद रखिएगा। सीताफल जो है अभी आने ही वाले हैं, सर्दियों में बहुत ज्यादा सीताफल खाए जाते हैं, ठीक है। सो सीताफल जो है यहाँ पर उगाए जाते हैं। आम तो आपने खा लिया, गर्मियों में आम मिल जाता है, सर्दियों में भाई सीताफल हो जाता है, तो भाई बहुत इंपॉर्टेंट है। प्रमुख नदियों की बात करें तो हथनी नदी है और नर्मदा नदी। हथनी नदी भी ये सहायक नदी ही है नर्मदा नदी की, है ना। अब ऐसे मत चले जाना कि हथनी नदी कैसे नाम रखे हैं, लेकिन हाँ है, इंपॉर्टेंट नदी है अलीराजपुर की। यहाँ पर सिंचाई परियोजना में बात करें तो जोबट जो तहसील है इसको चंद्रशेखर आजाद, मतलब जोबट नहीं भावरा का नाम चंद्रशेखर आजाद कर दिया, लेकिन वो पूरा जिला ही चंद्रशेखर आजाद नाम से प्रसिद्ध है भाई। तो जोबट परियोजना का नाम भी चंद्रशेखर आजाद परियोजना कर दिया गया है। और इस परियोजना से अलीराजपुर के अलावा झाबुआ हो गया और धार, ये तीनों जिले जो है जल आपूर्ति कर पाते हैं, लाभान्वित होते हैं। साथ ही साथ नर्मदा नदी की सहायक नदी जो हथनी नदी है, इस पर ये जोबट परियोजना या चंद्रशेखर आजाद परियोजना बनाई गई है। जोबट परियोजना को चंद्रशेखर आजाद परियोजना नानपुर या फाटा बांध भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है? फाटा बांध भी कहा जाता है, नानपुर भी कहा जाता है, लेकिन जनरली चंद्रशेखर आजाद परियोजना के नाम से मशहूर है, तो याद रखना है। जोबट परियोजना भी पूछ लिया जाता है कई बार एग्जाम्स में। वन और वन्य जीवों की बात करें तो अलीराजपुर में कुल क्षेत्रफल के छत्तीस हजार सत्रह हेक्टेयर है ना, छत्तीस हजार सत्रह हेक्टेयर क्षेत्र पर क्या है भैया, जंगल पाए जाते हैं। और उष्णकटिबंधीय अर्धपर्णपाती वन, क्या भैया, उष्णकटिबंधीय अर्धपर्णपाती वन।
मिल जाते हैं यहाँ पे। और राष्ट्रीय उद्यान की बात करें तो रतनमाल अभ्यारण्य, क्या भैया? रतनमाल अभ्यारण्य जो है मध्य प्रदेश और गुजरात की सीमा पर कट्टीवाड़ा में ये एस्टैब्लिश किया हुआ है। क्या? रतनमाल अभ्यारण्य सेंचुरी बनाया जा रहा है। खनिज संपदा और उद्योगों की बात करें तो डोलोमाइट एस्क पाया जाता है, चूना पत्थर पाया जाता है। तो ये भैया दोनों ही क्या है, चूना पत्थर सीमेंट में काम आ जाता है, डोलोमाइट भी इसलिए काम आता है। डोलोमाइट खनिज बहुत अधिक मात्रा में ये मिल जाता है। उद्योगों की बात कर लें तो भाई चूना पत्थर और डोलोमाइट से संबंधित ही काम होंगे, मतलब सीमेंट उद्योग से संबंधित चीनी मिट्टी वगैरह इन पे काम हो सकता है। अलीराजपुर में बोलियों की बात करें तो भैया सबसे ज्यादा मालवा क्षेत्र है, मालवी बोली बोली जाएगी। और अगर जनजातियों की बात कर लें तो भाई अभी हम डिस्कस करेंगे कि भील जनजाति सर्व सबसे ज्यादा यही मिलती है, तो भाई भीली भाषा भी बोली जाती है। प्रमुख पर्यटन स्थलों की बात करें तो आजाद कुटिया, आजाद कुटिया मतलब चंद्रशेखर आजाद का जो जन्म स्थल है, जो जहां उनका जन्म हुआ था उसको आजाद कुटिया के नाम से जाना जाता है। भावरा में पड़ती है, भावरा का नाम अगेन चंद्रशेखर आजाद नगर कर दिया गया है। कट्टीवाड़ा फेमस है, घूम सकते हैं। राजवाड़ा भी है यहाँ पर, प्राचीन शिव मंदिर है राणापुर में, और काजल रानी का मंदिर है। इसके अलावा जैन तीर्थ स्थल है लक्ष्मणी, ठीक है। ये हो गए पर्यटन स्थल। और अगर बात करें तो ये कट्टीवाड़ा है, आप घूमने जा सकते हैं, कोई समस्या यहाँ पे है नहीं। आजाद कुटिया आप देख पा रहे होंगे, ये चंद्रशेखर आजाद की जन्मभूमि है, यहाँ पे इनका जन्म हुआ था और फिर बाकी सारा अभी संग्रहालय इत्यादि बन चुका है वहां पे, तो ये घूमने लायक स्थल हो जाता है। राजवाड़ा आप देख पा रहे होंगे भैया, ये राजवाड़ा है, जैसे इंदौर में राजवाड़ा बना है ना, वैसे ही अलीराजपुर में भी राजवाड़ा बना हुआ है। ये महल है, काजल रानी का मंदिर है, ये आप देख पा रहे होंगे काजल रानी का मंदिर है। इसके अलावा लक्ष्मणी जैन तीर्थ स्थल, ये भैया आप देख पा रहे हो श्वेतांबर जैन समाज का मंदिर है यहाँ पे। और प्राचीन शिव मंदिर राणापुर में, ये आप देख पा रहे होंगे, ये प्राचीन शिव मंदिर है जो राणापुर में स्थित है। प्रमुख तथ्यों की बात करें तो भाई झाबुआ जिले से अलग करके 14 मई 2008 को इसको बनाया गया था और मध्य प्रदेश का पहला आदिवासी खेल विद्यालय है। ये क्वेश्चन पूछा जाता है, मध्य प्रदेश का पहला आदिवासी खेल विद्यालय कहाँ पे है? मंदसौर जिले में है। इसके अलावा सबसे न्यूनतम साक्षरता वाला मध्य प्रदेश का तो है ही, भारत का भी सबसे कम पढ़ा लिखा जिला जो है वो अलीराजपुर माना जाता है, याद रखिएगा। मध्य प्रदेश का सबसे ज्यादा जनजाति प्रतिशत वाला जिला जो है वो क्या है? वो अलीराजपुर है। ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। जनजाति भी यहाँ पर भील जनजाति पाई जाती है, ये याद रखना है। अलीराजपुर जिले का भावरा ग्राम जो है चंद्रशेखर आजाद की जन्मभूमि है और इस आधार पर इनका नाम बदलकर चंद्रशेखर आजाद नगर कर दिया गया है, याद रखिएगा, ठीक है। अलीराजपुर में डोलोमाइट, डोलोमाइट खनिज पाया जाता है जिस पर हमने डिस्कस किया हुआ था। और अलीराजपुर में कड़कनाथ प्रजाति का मुर्गा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है भैया, जीआई टैग मिल चुका है, इसमें बहुत ज्यादा प्रोटीन की मात्रा होती है और ऐसा सुना था कि भैया विराट कोहली भी पसंद कर रहे हैं, ठीक है। चलिए, और एम एस धोनी भी कड़कनाथ मुर्गा पालने की बात कर रहे थे, तो कड़कनाथ प्रजाति का ये जो मुर्गा है इसको मार्च 2018 में जीआई टैग दिया गया है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है कड़कनाथ प्रजाति का मुर्गा जोबट, जोबट जगह का नाम है। जोबट में मान परियोजना है 2007 में नर्मदा नदी पर यह बनाई गई थी। अलीराजपुर में भगोरिया हाट, चूंकि भील जनजाति के लोग सबसे ज्यादा पाए जाते हैं, ऑब्वियस सी बात है, तो भील लोग जो है एक बहुत बड़ा उत्सव मनाते हैं जिसको भगोरिया हाट कहा जाता है, मेला लगता है ये। तो भगोरिया हाट के लिए ये प्रसिद्ध है और ये कई बार क्वेश्चन पूछा जाता है भगोरिया हाट का मेला कहाँ लगता है, तो अलीराजपुर में लगता है, याद रखना है। कट्टीवाड़ा में एक अभ्यारण्य यानी सेंचुरी प्रस्तावित करी गई है जो आम के लिए प्रसिद्ध है। कट्टीवाड़ा में भैया वही नूरजहां प्रजाति के आम पाए जाते हैं जो सबसे बड़े होते हैं। वजन की बात करें तो है ना, डेढ़ दो किलो पांच किलो तक के ये आम होते हैं और मीठे भी होते हैं, ऐसा सुना है, कभी खाने का मौका तो मिला नहीं है, ठीक है। अगेन अलीराजपुर जिले की प्रमुख नदियों में मान और नर्मदा है, मान और नर्मदा, हथनी नदी भी है, छोटी सी है। इस जिले से राष्ट्रीय राजमार्ग की बात करें तो उनसठ ए और छप्पन, नेशनल हाईवे छप्पन और उनसठ ए गुजरते हैं। और इसी के साथ भी अलीराजपुर का सफर हमने कर लिया तय। नेक्स्ट वीडियो में हम क्या करेंगे, अगले जिले के साथ मिलेंगे। तब तक क्या करना है, वीडियो पसंद आए तो लाइक करना है, दोस्तों तक शेयर करना है और चैनल सब्सक्राइब करना है, क्योंकि मध्य प्रदेश की हर एक छोटी बड़ी जानकारी आपको मिलेगी इसी चैनल पर। तब तक के लिए जय हिंद।